नमस्कार मित्रों, आप सभी का इस चैनल में पुनः स्वागत है। साथियों, आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि जीरो सम संख्या है या विषम संख्या। Zero is even number और odd number. ये वीडियो यदि अच्छा लगे तो इसे लाइक कर अपने मित्रों को शेयर कर दीजिएगा। इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। साथियों, आपको बता दें कि अभी दो दिन पहले मैंने अपने चैनल के कम्युनिटी टैब में एक क्वेश्चन डाला था, जीरो को माना जाता है, और उसके नीचे चार विकल्प दिए गए थे, सम संख्या, विषम संख्या, सम और विषम दोनों, कुछ कहा नहीं जा सकता। तो एक नज़र दर्शकों की प्रतिक्रियाओं पर डाल लेते हैं। पैंसठ प्रतिशत लोगों ने कहा कि कुछ कहा नहीं जा सकता है, नॉट डिसाइडेड, नॉट श्योर. चौदह प्रतिशत लोगों ने कहा कि सम और विषम दोनों, अर्थात जीरो सम भी है और विषम भी। दो प्रतिशत लोगों ने कहा कि जीरो एक विषम संख्या है, odd number है, जबकि उन्नीस प्रतिशत लोगों ने कहा कि जीरो सम संख्या है, even number है। तो आइए जानते हैं कि जीरो सम संख्या है या विषम संख्या है। इसके लिए हम चलते हैं अगली स्क्रीन पर। साथियों, यहाँ पर मैंने एक टेबल बनाई है। इस टेबल के पहले कॉलम में हम लिखेंगे सम संख्या के गुण, दूसरे कॉलम में उदाहरण लिखेंगे, यानी इन गुणों को हम उदाहरण की सहायता से समझेंगे, और तीसरे कॉलम में हम देखेंगे कि क्या यह गुण जीरो पर लागू होते हैं या नहीं होते हैं, और उसके अनुसार चौथे कॉलम में हम निष्कर्ष लिखेंगे। तो चलिए देखते हैं पहला गुण। सम संख्या का पहला गुण है कि दो से भाग देने पर शेष कुछ नहीं बचे, अर्थात जब सम संख्या में दो से भाग दें तो शेषफल कुछ न बचे। उदाहरण में देखते हैं, आठ में भाग दो बराबर चार। जब हम आठ, जो कि एक सम संख्या है, में दो का भाग देते हैं तो चार बार जाता है और शेष कुछ नहीं बचता है। अब हम ये देखेंगे कि यह गुण क्या जीरो पर लागू होता है। जीरो में भाग दो बराबर जीरो, जीरो में हमने दो का भाग दिया तो जीरो बार गया और इसमें भी शेष कुछ नहीं बचेगा, अर्थात यह वाला जो पहला गुण है यह जीरो फॉलो कर रहा है। तो इससे हम निष्कर्ष निकालेंगे कि जीरो एक सम संख्या है। चलिए अगले गुण की बात करते हैं। दो विषम संख्याओं के बीच में हो, कोई भी सम संख्या होती है तो वो दो विषम संख्याओं के बीच में होती है, अर्थात उसके बाएं और दाएं विषम संख्याएं होती हैं। जैसे नौ, दस, ग्यारह, इसमें दस सम संख्या है, इसकी बाईं तरफ एक विषम संख्या लिखी हुई है नौ और इसके दाहिने तरफ भी एक विषम संख्या लिखी हुई है ग्यारह। जीरो के केस में क्या होता है देखते हैं। जीरो के आगे वन होता है और जीरो के पहले माइनस वन होता है। ये माइनस वन है, ये भी एक विषम संख्या है और वन ये भी एक विषम संख्या है। तो यहाँ पर जीरो दो विषम संख्याओं के बीच में आ रहा है। इससे हम निष्कर्ष निकालते हैं कि जीरो एक सम संख्या है। चलिए एक गुण और देखते हैं। दूसरी सम संख्या के साथ जोड़ने पर सम संख्या प्राप्त हो, अर्थात जब सम संख्या में दूसरी सम संख्या जोड़ते हैं तो जो आंसर प्राप्त होता है वो सम संख्या होती है। उदाहरण में देखते हैं, छह धन आठ बराबर चौदह, यानी दो सम संख्याओं को हमने जोड़ा तो उत्तर भी सम संख्या आया। जीरो के केस में देखते हैं, जीरो में हमने एक सम संख्या जोड़ी तो उत्तर छह आया। जीरो प्लस सिक्स बराबर सिक्स, जो आंसर है वो भी एक सम संख्या है, यानी सम संख्या के साथ में सम संख्या जोड़ी गई तभी आंसर सम संख्या आया है। तो इससे भी हम निष्कर्ष निकालते हैं कि जीरो एक सम संख्या है। तो साथियों, हमने यहाँ पर देखा कि सम संख्या के जो तीन गुण थे उन तीनों गुणों को जीरो फॉलो कर रहा है। तो निष्कर्ष हमने तीनों जगह निकाला कि जीरो एक सम संख्या है। तो कुल मिलाकर निष्कर्ष निकला कि जीरो एक सम संख्या है। तो साथियों, यह थी जानकारी जीरो के बारे में। यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर अपने मित्रों को शेयर कर दीजिए। इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिए। अब मिलता हूं आपसे कुछ और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए अनुमति दीजिए। जय हिंद। ये सही है, लेजर पॉइंटर हमारा।